मैंने पार्लमेंट में सिर्फ एक इंस्टिटूशन के बारे में बात के वो जो हिंदुस्तान की सरकार का सेंटर है कोर है जो हिंदुस्तान की सरकार को चलाता है Cabinet Secretary and Secretaries और उसमें मैंने एक छोटा सा सवाल पूछा प्रधान मंत्री कहते हैं कि वो OBC के लिए बहुत काम कर रहे है अगर प्रधान मंत्री इतना काम कर रहे है तो नब्बे में से नब्बे लोगों में से सिर्फ तीन लोग OBC Community से क्यों है पहला सवाल दूसरा सवाल मैंने यही अनालिस अनालिसिस बजट को देखके की कि यह पूरा हिंदुस्तान का बजट किया है और यह जो OBC Officers हैं यह इस बजट में से कितना कंट्रोल कर रहे हैं और क्या कंट्रोल कर रहे हैं आदिवासी क्या कंट्रोल कर रहे हैं दलित क्या कंट्रोल कर रहे हैं OBC हिंदुस्तान के 5% बजट को कंट्रोल कर रहा है OBC Officers तो मुझे बात समझ नहीं आ रही है प्रधान मंत्री हर रोज OBC के बात करते हैं OBC Pride के बात करते हैं मगर OBC के लिए क्या क्या अब जब मैंने यह बात बोली उनका response बड़ा interesting है वो कहते हैं कि लोग सभा में हमारा representation है लोग सभा में representation का क्या लेना देना है मैं कह रहा हूँ कि budget decision जो लेते हैं जो बजट को officers दें जो बजट को कंट्रोल करते हैं 5% OBC निनने ले रहे हैं और मैंने सिर्फ यह सवाल पूछा क्या हिंदुस्तान में OBC के आबादी 5% है यह मैं जानना चाहता हूँ अगर 5% है तो फिर वो ठीक है उसको मैं accept करने के लिए त्यार हूँ मगर अगर वो 5% से ज़ादा है तो मुझे यह पता लगाना है और एक बार मैं मन बना लेता हूँ मैं छोड़ता नहीं हूँ मुझे यह पता लगाना है यह उबिसी हिंदुस्तान में कितने है और जितने हैं उतनी भागीदारी इनको मिलनी चाहिए